हेलो दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल vivek rana stocks में। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, उस लाल कलर के बटन को क्लिक करो, साथ में बेल को दबाना ना भूलना। साथ में ही आप हमें Telegram, इंस्टा और ट्विटर में फॉलो कर सकते हो, उसके लिंक्स आपको नीचे मिल जाएंगे। तो दोस्तों बात करूंगा आज तीन रुपये के पेनी स्टॉक जो करंटली आप बोल सकते हो बिलो फाइव रुपीज़ ट्रेड कर रहा है। आपको याद होगा कल मैंने एक वीडियो डाला था जिसमें मैंने आपको best penny stock below five five rupees share किया था, टॉप फाइव। तो उनमें से ये एक ये पेनी स्टॉक है जो एक सौ सत्तर रुपये से गिरकर एक रुपये का सपोर्ट लेके ऊपर की तरफ जा रहा है। तो डेफिनेटली दोस्तों स्टॉक को आप रडार में रख सकते हो, राइट। कंपनी प्रॉफिटेबल है, डेट फ्री कंपनी है, काफ़ी पुरानी कंपनी है और प्रमोटर होल्डिंग लगातार बढ़ रही है, ठीक है। और एक रुपये का प्लेज नहीं है। किस स्टॉक का क्या नाम है, ठीक है, क्या काम करती है और स्टॉक का चार्ट पैटर्न क्या कह रहा है, किस प्राइस में एंट्री करना है, क्या स्टॉप लॉस है, क्या टारगेट है, उसके लिए आपको वीडियो अंत तक देखना पड़ेगा। और साथ में कुछ अगर समझ आएगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलना, ठीक है भाई। चलते हैं हमारे एनालिसिस की तरफ। दोस्तों आपको स्क्रीन में स्टॉक का नाम दिख रहा होगा, आप P M Telelinnks limited B S E में लिस्टेड कंपनी है, आपको बी एस ई का कोड दिख रहा होगा। एंड दोस्तों थोड़ा कंपनी के बारे में बता देना चाहता हूँ, उन्नीस सौ अस्सी में कंपनी फाउंड की गई थी और कंपनी मेनली आप बोल सकते हो मेटल्स में डील करती है, मेटल्स एंड प्लास्टिक। तो आप बोल सकते हो जो इसका सेक्टर है मेटल्स में आता है। और कंपनी का मार्केट कैप 3.43 करोड़ के आसपास का है, जो एक स्मॉल कैप कैटेगरी में फॉल होती है। करंट प्राइस के हिसाब से स्टॉक तीन रुपये चालीस पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा है, ठीक है। हाई लो आप देख सकते हो फोर पॉइंट वन टू और वन पॉइंट फाइव फोर के आसपास का लो है लास्ट ईयर का, ठीक है। और अगर स्टॉक वैल्यूएशन के हिसाब से हम बात करते हैं तो काफ़ी सस्ते में अभी आपको मिल रहा है, साढ़े छः रुपये का करंट, मतलब उसके वैल्यूएशन के हिसाब से काफ़ी सस्ता है। और कंपनी डिविडेंड नहीं दे रही है आपको, कंपनी लगातार प्रॉफिटेबल है, हर साल थोड़ा बहुत प्रॉफिट देती रहती है, लेकिन तब भी आपको डिविडेंड नहीं दे रही है। इसका रीज़न दोस्तों ये है, कंपनी जो पैसा कमा रही है वो अपने ग्रोथ में इन्वेस्टमेंट कर रही है, मतलब लॉन्ग टर्म का वो सोच रही है। तो बढ़िया है, बहुत बढ़िया है। आप रिटर्न ऑन इक्विटी आप देख सकते हो टू परसेंट है मात्र। अगर बात करते हैं सबसे अच्छा फैक्ट स्टॉक का कि पसंद मुझे क्यों आ रहा है, अगर आपको लॉन्ग टर्म में स्टॉक को इन्वेस्टमेंट करनी है तो छोटा मोटा अमाउंट लगा के आप भूल सकते हो। आप पेनी स्टॉक में उतना अमाउंट इन्वेस्टमेंट करो जितना आप खोने के लिए रेडी हो, ठीक है। बार बार क्वेश्चन करने की आवश्यकता नहीं है सर ये स्टॉक पेनी स्टॉक नीचे जा रहा है, नीचे जा रहा है, क्या करे। आप उतने अमाउंट लगाओ जितना आप खोने के लिए रेडी हो, उससे ज़्यादा मत लगाया करो, ठीक है। अगर बात करते हैं प्रमोटर होल्डिंग की तो 46% के आसपास का प्रमोटर होल्डिंग है, जो काफ़ी बढ़िया नंबर होता है। और एक रुपये का प्लेज नहीं है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, एक रुपये का प्लेज नहीं करा हुआ है। और मैं आपको थोड़ा और कंपनी के बारे में बता देता हूँ दोस्तों, आप देख सकते हो सबसे बढ़िया क्या है दोस्तों, कंपनी में डेट भी नहीं है, मतलब एक रुपये का कर्जा नहीं है। और कंपनी के पास 1.82 करोड़ के आसपास का आप देख सकते हो कैश रिजर्व है, ठीक है। तो भाई कंपनी कैश रिजर्व करके भी चल रही है, डेट बिल्कुल भी नहीं है, प्रमोटर होल्डिंग गजब है और कंपनी लगातार प्रॉफिटेबल है, तो डेफिनेटली स्टॉक का बढ़ा में रख सकती हो। दोस्तों आप देख सकते हो कंपनी के बारे में आपको जानने को मिल सकता है plastic granules and H D P E cables, ठीक है, quad cables trading and M S steels, ठीक है। मेनली काम करती है केबल्स में और आप बोल सकते हो मेनली ये कंपनी बिलोंग करती है आपके स्टील सेक्टर से, ठीक है। कंपनी के बारे में और डिटेल जानने के लिए आप गूगल कर सकते हो, ठीक है, या आप, आप गूगल, आप या तो नीचे आपको मैं लिंक दे दूँगा, वहाँ जाके रीड कर सकते हो। अब मैं आपको लेके चलता हूँ कि कंपनी में मुझे क्या पसंद आ रहा है और क्या बेकार चीज़ें हैं और स्टॉक का चार्ट पैटर्न वाइज कैसा मुझे लग रहा है, ठीक है। और दोस्तों आप देख सकते हो कंपनी की अगर बात करता हूँ प्रोज की, जैसे मैंने आपको बताया कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है, काफ़ी सस्ते में ट्रेड कर रही है अपने बुक से। और दोस्तों सबसे बढ़िया बात क्या है कंपनी की, दोस्तों देख सकते हो कंपनी में हाल फिलहाल के दिनों में मतलब लास्ट क्वार्टर में वन पॉइंट के आसपास, वन परसेंट के आसपास मालिकों ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है। दोस्तों सोचो इस बात को, प्रमोटर के मालिक कब अपनी होल्डिंग बढ़ाते हैं? जब उनको फ्यूचर ग्रोथ नज़र आती है। तो डेफिनेटली भाई अगर आपको भी, आपको भी कोई ऐसा penny stock ढूंढ रहे हो बिलो फाइव रुपीज़ जो आपको अच्छी रिटर्न देके जा सके, तो डेफिनेटली आप इसमें पैसा लगा के भूल सकते हो। लेकिन भाई आप खुद की रिसर्च भी करना ना भूलना, क्योंकि आपका अपना पैसा है। जैसे मैंने आपको बताया था ऊपर कि कंपनी लगातार प्रॉफिट दे रही है लेकिन आपको डिविडेंड नहीं दे रही है, उसका रीज़न मैंने आपको बतला दिया है, ठीक है। और दोस्तों देख सकते हो इसमें रिटर्न ऑन इक्विटी काफ़ी लो है इसका, जैसे मैंने आपको बताया था, ठीक। दोस्तों मैंने स्क्रीन में कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस खोल रखे हैं दो हज़ार नौ से लेकर दो हज़ार बीस तक स्क्रीन में आपको दिख रहे होंगे। और दोस्तों देख सकते हो सेल्स आपकी बीच में कम हुई है, ठीक है। इस यही एक रीज़न था जिस वजह से स्टॉक इतना पिटा है। 2012 के आसपास जो सेल्स थी वो 44 करोड़ के आसपास थी और जो 2018 चल रहा है या 2017 चल रहा है उसमें सेल्स मात्र 12 करोड़ के आसपास थी, इसलिए स्टॉक का प्राइस एक सौ सत्तर रुपये से गिरकर आपका एक रुपये तक आया। अब बात करते हाल फिलहाल की सेल्स, दोस्तों आप देख सकते हो जो हाल फिलहाल की सेल्स है उसमें लगातार एक इंक्रीमेंट आ रहा है। तो दोस्तों देख सकते हो सेल्स में जब एक बार इंक्रीमेंट आने लगेगा तो डेफिनेटली इसके नेट इनकम में इंपैक्ट पड़ेगा। जब नेट इनकम बढ़ेगा तो डेफिनेटली स्टॉक का प्राइस भी रॉकेट होगा और जब एक बार रॉकेट होने लगेगा तो शायद आपको मिलेगा नहीं, ठीक है। रीजन गिरने का क्या था कि इसके सेल्स में गिरावट आई थी और अब सेल्स दोबारा से जंप हो रही है। तो डेफिनेटली भैया स्टॉक को रडार में रखो। अगर बात करता हूँ नेट इनकम की, नेट इनकम आपको इतना नहीं देखने को मिलेगा, लेकिन फिर भी हम बोल सकते हैं कि कंपनी एटलीस्ट प्रॉफिटेबल कंपनी है। प्रॉफिटेबल का मतलब कि एटलीस्ट बुक्स में एक रुपये का प्रॉफिट शो कर रही है। बहुत सारी कंपनियां हैं मार्केट में जो निफ्टी फिफ्टी में ट्रेड करती है, बहुत सारी कंपनीज है पेनी स्टॉक में जो एक रुपये का प्रॉफिट नहीं देती है, लेकिन उनके जो न्यूज़ होती है, उनका जो हाइप होता है इतना बड़ा होता है कि उस स्टॉक आपका एक रुपये से तीस रुपये तक हो जाता है, क्योंकि हाइप हो जाता है, ठीक है। तो भाई इन स्टॉक का कोई बारे में बात नहीं करता, तो इसलिए ये स्टॉक यहाँ पर आपको मिल रहे हैं सस्ते में और वॉल्यूम इन स्टॉक में काफ़ी कम रहता है क्योंकि इनकी न्यूज़ बहुत कम रहती है, ठीक है। तो ध्यान से बाय करना, ज़्यादा क्वांटिटी बाय करने हो सकता नहीं है, आप देख सकते हो, ठीक है। कभी कभार लॉस होता रहता है, कभी कभार प्रॉफिट भी होता है, तो डेफिनेटली स्टॉक को रडार में रख सकते हो, ठीक है भाई। अभी न्यूज़ कम है और वॉल्यूम थोड़ा कम है तो ध्यानपूर्वक ट्रेड करना, ठीक है भाई।
अब दोस्तों देख सकते हो मैंने शेयर होल्डिंग पैटर्न खोला हुआ स्टॉक का P M Telelinnks लिमिटेड का। जैसे मैंने आपको शुरू में बताया था 46 परसेंट के आसपास की होल्डिंग है प्रमोटर की, जो दिसंबर में उन्होंने बढ़ाई है एक परसेंट के आसपास, तो 46 परसेंट की करंट होल्डिंग निकल के आती है प्रमोटर की, और बाकी पब्लिक का पैसा लगा हुआ है। और आप देख सकते हो कि जो आ, मालिक है उन्होंने पब्लिक से माल बाय किया है, ठीक है, आप देख सकते हो पब्लिक से माल बाय किया है। तो डेफिनेटली भाई स्टॉक का बढ़ा में रख सकते हो। थोड़ा बहुत आपको बता देना चाहता हूँ कि कंपनी प्रॉफिटेबल है, डेट फ्री है, एक रुपये का प्लेज नहीं है, कंपनी का बिजनेस इतना खास नहीं है। पहले सेल्स में गिरावट आई थी, इसी वजह से स्टॉक का प्राइस गिरा था। अब सेल्स लगातार बढ़ रही है तो डेफिनेटली फ्यूचर में ग्रोथ नज़र आ सकती है आपको। और दूसरी चीज़, स्टॉक में वॉल्यूम बहुत कम है, तो ध्यानपूर्वक क्वांटिटी को बाय करना, क्योंकि ये स्टॉक न्यूज़ ड्रीवन स्टॉक नहीं है। इस स्टॉक की आपको बहुत कम न्यूज़ दिखेगी मार्केट में, इसलिए भैया वॉल्यूम सोच समझ के करना, जो बोला है उसको ही फॉलो करना, ठीक है। बड़ा क्वांटिटी और बड़ा हाथ मारने की आवश्यकता नहीं है, राइट। अब बात करते हैं स्टॉक के चार्ट पैटर्न की कि भैया स्टॉक का चार्ट कैसा बोल रहा है और हमें स्टॉक में चार्ट में क्या करना चाहिए। तो स्टॉक का चार्ट की तरफ लेके चलता हूँ आपको। दोस्तों आप देख सकते हैं स्टॉक का प्राइस कल आपको जैसे दिया था तो आज आप पाँच परसेंट के पास अपर सर्किट में क्लोज हुआ है, राइट। तो मतलब आप बोल सकते हो मंथली चार्ट मैं आपको दिखा देता हूँ। मंथली चार्ट दोस्तों आप देख सकते हो आ, कम स्टॉक एक कंसोलिडेशन फेज में जा रखा है, ठीक है। एक रजिस्टेंस एरिया नजर आता है आपको चार रुपये के आसपास, और एक सपोर्ट एरिया है जो लो लगा हुआ है इसने, ठीक है। अब सिक्स मंथ का चार्ट हम देख लेते हैं क्या दिख रहा है हमें। दोस्तों सिक्स मंथ के चार्ट में स्टॉक ने काफ़ी अच्छा बाउंस किया है, दो रुपये से स्टॉक चार रुपये हो चुका है, ठीक है। तो आप दोस्तों क्या करेंगे, आपको बता देना चाहता हूँ, आप स्टॉप लॉस लगाओगे दो रुपये के नीचे, तो हमारा जो स्टॉप लॉस रहेगा दो रुपये के नीचे का हमारा स्टॉप लॉस रहेगा और स्टॉक को हम बाय करके चल सकते हैं, ठीक है। स्टॉक लगातार ऊपर की तरफ जा रहा है, आप देख सकते हो एक हाई हाई पैटर्न का एक फॉर्मेशन कर रहा है, और जैसे ही ये स्टॉक अपना ये लास्ट स्विंग तोड़ेगा, आप देख सकते हो लास्ट ये रजिस्टेंस ने टेस्ट कर चुका है दो बार। डेफिनेटली अगर दो बार इसने टेस्ट किया तो इस बार अगर ये जाएगा तो तीसरी बार इसको डेफिनेटली ब्रेक करेगा। तो सिक्स मंथ का चार्ट हमें कह रहा है कि हमें स्टॉक को बाय करके चलना चाहिए। अगर बात करते हैं एक साल की चार्ट की, तो दोस्तों मैंने एक साल का चार्ट भी खोल रखा है, तो आप देख दोस्तों देख सकते हो स्टॉक एक रुपये सत्तावन पैसे के आसपास सपोर्ट लेके ऊपर जा रहा है। दोस्तों अगर आप ध्यान से देखोगे पास्ट में इसका एक रजिस्टेंस था, जो रजिस्टेंस निकल के आता आपका साढ़े तीन रुपये के आसपास, ठीक है, तो जो इसने ब्रेक कर दिया है, तो आप बोल सकते हो एक तरह का कप एंड हैंडल पैटर्न बना रहा है, ठीक है, जिसको मैं यू पैटर्न बोलता हूँ अपनी अपने लैंग्वेज में। तो आप इसको तीन रुपये साढ़े तीन रुपये के आसपास बाय करके चल सकते हो, और ये आपका बोल सकते हो जितना ये आपका ये ये जो आपका नीचे का डाउन आपको दिख रहा है उतने ही आपको अपसाइड आराम से देखने को मिल सकता है, जो निकल के आता है साढ़े पाँच और छः रुपये के आसपास, ठीक है। तो टारगेट आपको मैंने बता दिया छः रुपये तक आप स्टॉक को होल्ड कर सकते हो। छः रुपये जैसे स्टॉक जाएगा तब हम देखेंगे कि हमें स्टॉक को फर्दर होल्ड करना है या नहीं करना है, ठीक है। अगर पाँच साल की चार्ट की मैं बात करता हूँ तो सब ध्यान से देखोगे पाँच साल का चार्ट स्टॉक एक कंसोलिडेशन फेज में जा रखा है और डबल बॉटम का फॉर्मेशन कर रहा है। दो हज़ार उन्नीस के आसपास ने एक रुपये पच्चीस पैसे का लो लगाया था और फिर 2020 के आसपास एक रुपये सत्तावन पैसे का लो लगा के ऊपर गया है, मतलब एक डबल बॉटम का फॉर्मेशन करके सपोर्ट लेके ऊपर जा रहा है। डेफिनेटली ये लास्ट जो स्विंग है ये ब्रेक कर सकता है, जो निकल के आता है साढ़े पाँच रुपये के आसपास। स्टॉक एक बार साढ़े पाँच रुपये जाएगा तो डेफिनेटली छः रुपये का एक रजिस्टेंस एरिया ये रहा, जैसे छः रुपये एक बार टेस्ट करेगा उसके बाद दोबारा नीचे आ सकता है। तो एक बार छः रुपये के आसपास प्रॉफिट बुकिंग कर लेना, ठीक है।
बाकी साढ़े तीन रुपये और तीन रुपये के आसपास आपको आराम से स्टॉक बाय करना चाहिए, लेकिन अपना रिस्क मैनेजमेंट, मनी मैनेजमेंट को फॉलो कर लेना। और साथ में दोस्तों मैं कोई एडवाइस नहीं दे रहा हूँ कि आप स्टॉक को बाय करो करो, ठीक है। आप खुद के अपनी रिसर्च करके ऐड कर सकते हो। मेरा काम है आपको गाइड करना कि भैया ये स्टॉक अच्छा लग रहा है, बिलो फाइव रुपीज़ चल रहा है, इसके प्रॉफिट एंड लॉस ये है, तो डेफिनेटली आप चेकआउट कर सकते हो, लुक लुक फॉरवर्ड कर सकते हो कि आपको क्या करना चाहिए, ठीक है। मेरे हिसाब से अगर मैं आपकी जगह होता तो मैं स्टॉक को शायद बाय करता, लेकिन इतनी बड़ी क्वांटिटी नहीं बाय करता जो अभी आप सोच रहे होंगे, क्योंकि स्टॉक डेढ़ रुपये से ऑलमोस्ट चार रुपये हो चुका है। तो मुझे अगर ये डेढ़ रुपये दो रुपये के प्राइस में मिलता फ्यूचर में, अगर मिलेगा तो डेफिनेटली मैं स्टॉक को बाय करूँगा, लेकिन अभी के हिसाब से मुझे थोड़ा महंगा लग रहा है। अगर आप डेली चार्ट स्टॉक का खोलते हो तो आपको दिख जाएगा स्टॉक महंगा है, क्यों महंगा है। अगर आप एक R S I indicator apply करोगे चार्ट में तो आपको दिख जाएगा जो उसका आर एस आई है मोर देन सेवेंटी परसेंट सेवेंटी होगा, तो हमें स्टॉक का भी हाथ नहीं लगाना है उसके हिसाब से, ठीक है। ये सिंपल सा साइकोलॉजी है। आप जब वो आर एस आई थोड़ा नीचे आएगा तब स्टॉक का बाय करके चल सकते हो, बाकी आपकी मर्जी जैसा आपको करना है। अगर मैक्स चार्ट की मैं बात करता हूँ दोस्तों, देख सकते हो ऑलमोस्ट स्टॉक ने दो सौ रुपये और एक सौ सत्तर रुपये का हाई लगाया था, जो दो हज़ार बारह के आसपास निकल के आता है, ठीक है। एक सौ अस्सी रुपये का हाई लगा के गिरा है। और दोस्तों देख सकते हो टाइट रेंज में स्टॉक ट्रेड कर रहा है लगातार दो हज़ार चौदह से लेके दो हज़ार बीस तक। तो ये रेंज जैसे ब्रेकआउट होगा छः रुपये के ऊपर, ठीक है, छः रुपये के ऊपर अगर स्टॉक रेंज ब्रेकआउट कर देता है, और मुझे लगता नहीं कि फर्स्ट टाइम ये इसको करेगा, इसको करने में इसको कम से कम दो या तीन बार ये टेस्ट करेगा छः रुपये। जैसे ये दो तीन बार टेस्ट करेगा डेफिनेटली फिर आपको स्टॉक में एक बड़ी मूव ऊपर की तरफ देखने को मिल सकती है, ठीक है। बाकी इसका जो भी फ्यूचर अपडेट होगा उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो, टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, और कुछ भी समझ आया तो भाई वीडियो को लाइक करना ना भूलना, ठीक है, क्योंकि आपके लिए ऐसे वीडियो बनाता रहता हूँ। और लाइक कर दो, शेयर कर दो फेसबुक, ट्विटर, टेलीग्राम जहाँ आप कर सकते हो। बाकी मिलता हूँ आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में, till then bye bye, thank you so much, safe trading है। और भाई तो भाई खोने के लिए कुछ नहीं है, तीन साल में किस्मत बदल सकती है। एक सौ अड़सठ से गिरकर एक रुपये का सपोर्ट लेकर ऊपर जा रहा है।